लीजर, इसको क्या पढ़ा जाता है, इसको पढ़ा जाता है लीजर। लीजर का क्या मतलब होता है, मतलब होता है हमारा खाली समय, फुर्सत का समय, ठीक है, फुर्सत जो होती है उसको पढ़ते हैं लीजर। तो यहाँ पे ध्यान देने वाली चीज़ यहाँ पे ये है, एल ई आई होता है, ठीक है, तो इस चीज़ को ध्यान देंगे। अब देखिए हमारा जो नेक्स्ट वर्ड है वो क्या है, लिएजॉन। इसको पढ़ेंगे हम लोग लिएजॉन। इसका क्या मतलब होता है, इसका मतलब होता है संपर्क, ठीक है। यहाँ पे ध्यान देने वाली चीज़ है कि यहाँ पे ये वाला आई, ये वाला आई मोस्टली लोग छोड़ देते हैं, ये I S I O N लगा देते हैं, ठीक है, वो गलत हो जाएगा, यहाँ पे एस के पहले आई आएगा। अब देखिए हमारा नेक्स्ट वर्ड है लाइब्रेरी। लाइब्रेरी बहुत छोटा वर्ड है, ठीक है, लेकिन लोग आर के बाद ई लगा देते हैं, वहाँ पे गल, गलत कर देते हैं, ठीक है। तो लाइब्रेरी में आर ए आर वाई हो जाएगा। उसके बाद देखिए लाइसेंस, ठीक है, ये मोस्ट कॉमनली पूछा गया वर्ड है जिसको बहुत गलत करके आते हैं बच्चे। अब देखिए यहाँ पे कहाँ गलती होती है, यहाँ पे गलती होती है एल आई सी की जगह एस, ठीक है, और एस की जगह सी। ये दो पार्ट में बच्चे बहुत ज़्यादा कंफ्यूज होते हैं, तो आप लोग इनको देख के जाइए कि लाइसेंस की स्पेलिंग कहीं ये ना कर दे L I C E N C E, ठीक है, ये नहीं होती है। यहाँ पे ये वाली लाइसेंस की स्पेलिंग बिल्कुल सही है, इसको ध्यान से आप लोग देख लीजिएगा, राइट। अब देखिए हमारा जो नेक्स्ट वर्ड है वो क्या है, लाइटनिंग, ठीक है। लाइटनिंग में क्या करते हैं, ये एन सब लोग इग्नोर कर देते हैं, तो वो भी नहीं करना चाहिए, ठीक है। लाइटनिंग की जो सही स्पेलिंग होगी वो ये होगी L I G H T N I N G, right. अब देखिए मेंटेनेंस, तो मेंटेनेंस, अभी मेंटेन की स्पेलिंग लिखने के लिए कहा गया तो सब लोग लिख देंगे M A I N T A I N, right, ठीक है, M A I N T A I N, ठीक है। उसी के आगे अगर मेंटेनेंस को बनाना रहे तो उसके आगे ए एन सी ई लगा देते हैं, ठीक है, वो बिल्कुल गलत होगा। यहाँ पे मेंटेनेंस में ध्यान देने वाला पार्ट यहाँ पे है, ठीक है, मेंटेनेंस। एक चीज़ कि यहाँ पे एन के बाद ए लगेगा और एक चीज़ कि टी ई एन होता है यहाँ पे इतना वाला पार्ट, ठीक है। ये चार स्पेलिंग आप लोग ध्यान से देखिएगा और लास्ट में एस ई नहीं सी ई होगा, राइट। अब देखिए हमारा नेक्स्ट वर्ड है, क्या है नेक्स्ट वर्ड, मैन्यूवर। इसको पढ़ते हैं मैन्यूवर। मैन्यूवर मतलब होता है कौशल, पैंतरेबाजी, ठीक है, उसको मैन्यूवर बोलते हैं। और इसकी स्पेलिंग थोड़ी सी यहाँ पे टिपिकल है, तो देखिए M A N E U V E R, ठीक है, ये आप लोग ध्यान देंगे यहाँ पे। अब देखिए हमारा नेक्स्ट वर्ड है मेडुअल। मेडुअल में भी आई ई रहेगा और यहाँ पे ए रहेगा, ठीक है। अब देखिए हमारा नेक्स्ट वर्ड है मोमेंटो। इसको मोमेंटो पढ़ते हैं बट इसकी जो स्पेलिंग होती है वो M E M E N T U होता है, ठीक है। इसका क्या मतलब होता है, इसका मतलब होता है निशानी, ठीक है, किसी की याद के तौर पे कुछ रखना, ठीक है, किसी की कुछ निशानी के तौर पे, उसको बोलते हैं मोमेंटो। अब देखिए हमारा जो नेक्स्ट वर्ड है वो क्या है, मिलेनियम। मिलेनियम में डबल एल होता है, डबल एन होता है, ठीक है, और यहाँ पे ई होता है, ठीक है। आप इनकी इन ती, तीन चीज़ को ध्यान देंगे। मिलेनियम मतलब होता है हज़ारों साल, ठीक है, हज़ारों साल का जो टाइम होता है उसको बोलते हैं मिलेनियम। अब देखिए नेक्स्ट वर्ड है हमारा मिनिएचर।
मिनिएचर में यहाँ पे ए को ध्यान दीजिए आप लोग और ये लास्ट में ई को, राइट। मिनिएचर मतलब क्या होता है, लघु या छोटा जिसको कहते हैं। अब देखिए हमारा जो नेक्स्ट वर्ड है मिनिस्क्यूअल, ठीक है, इसको हम लोग क्या पढ़ेंगे, मिनिस्क्यूअल, ठीक है। अब देखिए यहाँ पे लोग इस वाले पोर्शन में गलती करते हैं, ठीक है, तो आप लोग इसको ध्यान दीजिएगा। अब मिनिस्क्यूअल मतलब क्या होता है, मिनिस्क्यूअल मतलब होता है बहुत छोटा। अब देखिए हमारा जो नेक्स्ट वर्ड है वो क्या है, मिस्कीवियस। मिस्कीवियस मतलब होता है शरारती, ठीक है। यहाँ पे ये वाला पार्ट मिस्चीवियस ये इंपॉर्टेंट है, ठीक है। वी ओ यू एस होता है, सी एच आई ई होता है, ठीक है। मिस्चीवियस स्माइल जैसे कि बोलते हैं, राइट। अब देखिए हमारे जो नेक्स्ट वर्ड है वो मिस स्पेल, ठीक। मिस स्पेल में क्या करते हैं, M I S P E double L, ठीक है। मिस स्पेल में केवल एक एस लगा देते हैं, वो भी गलत होता है। मिस स्पेल में डबल एस होगा, ठीक है, आप लोग इस बात का ध्यान देंगे। अब देखिए हमारा नेक्स्ट वर्ड है नेबर। तो यहाँ पे देखिए थोड़ा सा यहाँ पे प्रिंटिंग मिस्टेक है, ठीक है। यहाँ पे एन ई आई, यहाँ पे बी ओ you are होगा, ठीक है। तो यहाँ पे आप लोग इसको, इसको माफ़ करिएगा, ठीक है। यहाँ पे बी ओ you are होगा। तो यहाँ पे नेबर की स्पेलिंग क्या होती है, N E I G H B O U R, ठीक है। अब देखिए हमारा नेक्स्ट वर्ड है नोटिसेबल। तो यहाँ पे देखिए सी ई ए, ये वाला पार्ट ध्यान देना है आप लोग को। नोटिसेबल में क्या होता है, N O T I C E A B L E, ठीक है। तो इसको ध्यान दीजिएगा आप लोग। अब देखिए हमारा जो नेक्स्ट वर्ड है क्या है वो ओकेजनली। ओकेजनली में देखिए डबल सी होता है, डबल एल होता है, ठीक है, S I O N A L Y, right. इसको ध्यान देंगे हम लोग। अब देखिए हमारे जो नेक्स्ट वर्ड है वो क्या है, ऑकरेंस, ठीक है। ये बहुत बार पूछा गया है एग्जाम में, मैं बता भी नहीं सकती कितनी बार पूछा गया है। तो इसमें ओ डबल सी, यहाँ पे डबल सी ध्यान देंगे, डबल आर ध्यान देंगे और एक आर के बाद यहाँ पे ए ना लगा के ई लगाएंगे, ठीक है। यहाँ पे ई बहुत इंपॉर्टेंट है, ई लगना चाहिए, यहाँ पे ए नहीं लगना चाहिए, राइट। तो इसको ध्यान देंगे हम लोग यहाँ पे। अब देखिए पास्ट टाइम, ठीक है। पास्ट टाइम में क्या करते हैं, पास्ट टाइम में बच्चे लगा देते हैं डबल टी, पास्ट और टाइम, यहाँ पे केवल सिंगल टी लगेगा। अब हमारा जो नेक्स्ट वर्ड है ये बहुत ही प्यारा वर्ड है, ठीक है। क्या है ये, ये है परसेवरेंस। परसेवरेंस मतलब क्या होता है, मतलब होता है इसका निरंतर, निरंतर, इसका मतलब होता है निरंतर प्रयत्न और लगन, ठीक है। लगातार किसी चीज़ के लिए हम मेहनत करें तो उसको हम लोग परसेवरेंस बोलेंगे।
एक कहावत भी है, victory belongs to the most perseverance, right. Victory उसी को मिलती है जो सबसे ज़्यादा परसेवरेंस होता है, ठीक है, लगातार लगा हुआ होता है। अब देखिए हमारा जो नेक्स्ट वर्ड है वो क्या है, पर्सनल, ठीक है। अब पर्सनल वो पर्सनल नहीं है, ये पर्सनल जो है वो कर्मचारी वाला पर्सनल है, ठीक है, इसमें डबल एन होता है, ठीक है, इसको ध्यान देंगे हम लोग। अब देखिए हमारा जो नेक्स्ट वर्ड है प्ले राइट, ठीक है। प्ले राइट, प्ले राइट में लोग क्या करते हैं, यहाँ पे डब्लू उड़ा देते हैं, ठीक है, या तो W R I H T लगा देते हैं, यहाँ पे जी उड़ा देते हैं, ठीक है। बट यहाँ पे क्या इसकी सही स्पेलिंग होगी, इसकी सही स्पेलिंग होगी P L A Y W R I G H T, ठीक है। अब प्ले राइट का क्या मतलब होता है, नाटककार, ठीक है, समवन हू राइट्स प्ले, ठीक है, जो प्ले लिखता है उसको बोलते हैं प्ले राइट। अब हमारा जो नेक्स्ट वर्ड है क्या है, पोजेशन। पोजेशन में यहाँ पे डबल एस होता है दो जगह, तो इसको हम लोग ध्यान देंगे, और यहाँ पे ई होता है, ठीक है, पोजेशन की ये सही स्पेलिंग है। अब देखिए हमारा जो नेक्स्ट वर्ड है वो है प्रिसीड, ठीक है। प्रिसीड में जनरली कहाँ पे गलत होता है, देखिए पहले हम लोग मतलब समझते हैं कि प्रिसीड क्या होता है, ठीक है। दो वर्ड होते हैं हमारे, एक होता है प्रिसीड और एक होता है सुपरसीड, ठीक है। तो जैसे कि आप एक रैंक पर सेलेक्ट हुए, ठीक है, तो आप आपसे पहले भी वहाँ पे कोई होगा, ठीक है, और आपके बाद भी वहाँ पे कोई आएगा, ठीक है। तो आप अगर उस पोस्ट पे जाते हैं तो वहाँ पे आपके पहले वाले ने आपको प्रिसीड किया, ठीक है, और आपके जो बाद आएगा उसने आपको सुपरसीड किया, राइट। तो प्रिसीड की जो स्पेलिंग होती है वहाँ पे सी ई होता है, ठीक है, जबकि जो सुपरसीड की स्पेलिंग होती है तो वो देखिए क्या होती है, सुपर एस ई डी ई, ठीक है, डी ई होती है, ठीक है। तो यहाँ पे इस चीज़ को बहुत ज़्यादा यहाँ पे बच्चे कंफ्यूज करते हैं कि सुपर सीड और प्रीसीड ये दोनों तो एक ही होना चाहिए, तो यहाँ पे भी एस लगा देते हैं, या यहाँ वाला जो सी है वो प्रीसीड सुपर सीड में भी यहाँ पे भी सी लगा देते हैं, ठीक है। तो वो नहीं होगा, प्रीसीड में सी आता है और सुपर सीड में क्या आता है, एस आता है, ठीक है। आप इस चीज़ को ध्यान से देखिएगा, प्रीसीड और सुपर सीड को समझ लीजिएगा अच्छे से, राइट। अब देखिए हमारे जो नेक्स्ट वर्ड है वो है प्रिंसिपल। प्रिंसिपल क्या होता है, प्रिंसिपल होता है हेड, ठीक है, चीफ जिसको बोलते हैं। तो हम लोग क्या करते हैं, प्रिंसिपल में पी एल ई और पी ई एल, ठीक है, इसमें हम लोग कंफ्यूज होते हैं। तो जो हमारे स्कूल प्रिंसिपल होते हैं, तो आप लोग जैसे याद कर सकते हैं कि हमारे प्रिंसिपल मिस्टर पाल, ठीक है, उसको करके याद कर सकते हैं या याद कर सकते हैं इस तरह, ठीक है। प्रिंसिपल मतलब क्या होता है, मुख्य होता है, ठीक है। जैसे कि कहीं की कुछ प्रॉब्लम है तो हम लोग उसको प्रिंसिपल प्रॉब्लम भी बोल सकते हैं, क्योंकि वहाँ की कोई मुख्य प्रॉब्लम है, ठीक है। मुख्य दर्शाने के लिए, स्कूल प्रिंसिपल के लिए, ठीक है, हम लोग इस प्रिंसिपल का यूज़ करते हैं, ठीक है। और जो पी एल ई वाला होता है प्रिंसिपल, उसका क्या मतलब होता है, सिद्धांत, ठीक है।
ये वाला देखिए, अ रूल या सिद्धांत कोई, ठीक है, उसके लिए हम ये प्रिंसिपल का यूज़ करते हैं। तो आप सेंटेंस में उसको देख सकते हैं कि वो डिमांड किस चीज़ की कर रहा है, इस प्रिंसिपल की कर रहा है या उस प्रिंसिपल की कर रहा है, राइट। अब देखिए हमारा नेक्स्ट वर्ड है प्रिविलेज। तो प्रिविलेज में यहाँ पे एल ई जी ई होता है, L E G E, L A G E नहीं होता, यहाँ पे एल ई जी ई होता है, राइट। प्रिविलेज मतलब क्या होता है, विशेष अधिकार, ठीक है, सौभाग्य हमारा, उसको प्रिविलेज बोलते हैं। हमारा नेक्स्ट वर्ड है प्रोनाउंसिएशन। तो प्रोनाउंसिएशन की ये बिल्कुल सही स्पेलिंग होती है। देखिए अब हमारी जो नेक्स्ट वर्ड है वो है क्या है, पब्लिकली, ठीक है। तो पब्लिकली में इसकी सही स्पेलिंग ये होती है, ठीक है, सी ए एल वाई या सी ई एल वाई ये सब नहीं रहता है। पब्लिकली में simply P U B L I C L Y होता है, राइट। अब देखिए हमारा जो नेक्स्ट वर्ड है क्या है वो, क्वेश्चनेयर। इसको क्या पढ़ते हैं, इसको पढ़ते हैं क्वेश्चनेयर। क्वेश्चनेयर मतलब क्या होता है, प्रश्नावली। तो यहाँ पे देखिए डबल एन होता है, डबल एन के बाद होता है ए I R E, ठीक है। तो ये चीज़ हम लोग को ध्यान देनी है यहाँ पे। अब देखिए रिसीव, रिसीव की क्या स्पेलिंग होती है, R E C E I V E, ठीक है। तो यहाँ पे सी के बाद ई आई होता है, आप लोग इसको ध्यान देंगे। अब हमारा जो नेक्स्ट वर्ड है क्या है वो, रेकमेंड। रेकमेंड, रेकमेंड में, रेकमेंड में देखिए हम लोग डबल एम यूज़ करते हैं और M E N D use करते हैं, ठीक है। ये ई को ध्यान देंगे और यहाँ पे डबल एम को ध्यान देंगे। उसके बाद देखिए रेफर, रेफर में सिंगल एफ होता है, डबल एफ नहीं होता है, ठीक है। उसी तरह रेलिवेंट, रेलिवेंट में देखिए ए नहीं, ए होता है, ई नहीं होता है, ठीक है। तो यहाँ पे गलती होती है। अब देखिए हमारा जो नेक्स्ट वर्ड है, देखिए इसको कई लोग पढ़ते हैं रेस्टोरेंट, रेस्टोरेंट, ठीक है, वो सब चीज़ गलत होता है। इसको क्या पढ़ते हैं, इसको पढ़ते हैं रेस्टोरेंट। इसकी स्पेलिंग क्या होती है, R E S T A U R A N T, ठीक है, T A U R A, ठीक है। यहाँ तक की चीज़ें इंपॉर्टेंट होती हैं क्योंकि बच्चे जनरली यहीं पे गलती करते हैं। अब देखिए हमारा नेक्स्ट वर्ड है राइम। राइम क्या होता है, राइम मतलब होती है तुकबंदी, ठीक है। जैसे कि हम लोग, अ, कोई कविता गाते हैं तो उसके लास्ट लास्ट के वर्ड मिलते हैं, ठीक है, तो उस चीज़ को हम लोग राइम बोलते हैं। तो वो इसकी सही स्पेलिंग होती है R H Y M E, right. उसी तरह जो हमारा वर्ड है रिदम, ठीक है, रिदम मतलब ताल, रिदम की ये स्पेलिंग सही है। अब देखिए शेड्यूल, शेड्यूल बोलते सभी लोग हैं, ठीक है, और कुछ लोग गलत भी कर देते हैं इसमें।
इसको सही से नहीं लिखते हैं, ठीक है, तो एस सी एच होता है, ठीक है, ये स्टार्टिंग में जो होता है एस सी एच ई होता है, राइट। अब देखिए सेपरेट, सेपरेट में जनरली कहाँ पे गलती होती है, पी के बाद ई लगा देते हैं, ठीक है, जबकि होना क्या चाहिए, ए होना चाहिए, तो सेपरेट की स्पेलिंग ये सही हो जाएगी। अब हमारे जो नेक्स्ट वर्ड है क्या है वो सर्जेंट, ठीक है, सर्जिएंट नहीं इसको पढ़ेंगे, इसको पढ़ेंगे सर्जेंट। और यहाँ पे क्या इंपॉर्टेंट है, यहाँ पे ई के बाद ए होता है, ठीक है। अब देखिए हमारा जो नेक्स्ट वर्ड है क्या है वो सुपरसीड। जैसे कि मैंने आपको पिछले ही में प्रीसीड के टाइम ही बताया था कि प्रीसीड में सी सी ई होता है और यहाँ पे एस ई होता है, तो आप लोग इसको बहुत ज़्यादा ध्यान देंगे, राइट। अब देखिए कुछ लोग दे से जो दियर बनता है, जो ये पोजीशन होता है उसको भी गलत कर देते हैं, ठीक है। ये वो, ये वाला जो दियर होता है उसका मतलब अलग होता है और ये जो होता है, ये जो होता है ये अलग होता है, ठीक है। तो इसमें ई आई होता है ना कि आई ई होता है, राइट। अब देखिए हमारा जो नेक्स्ट वर्ड है वो क्या है, थ्रेशोल्ड, ठीक है। तो यहाँ पे कहाँ पे गलती होती है, यहाँ पे टी के बाद एच नहीं लगाते, तो यहाँ पे टी के बाद एच लगा होगा, राइट। थ्रेशोल्ड, इस तरह ये इसकी स्पेलिंग सही होगी, ठीक है। हमारा जो नेक्स्ट वर्ड है यहाँ पे मैक्सिमम लोग गलती करेंगे, ये वर्ड क्या है, ट्वेल्थ, ठीक है। तो यहाँ पे क्या इसकी स्पेलिंग है, T W E L F T H, right. यहाँ पे एल एफ टी एच, ये लास्ट वाला बहुत ज़्यादा इंपॉर्टेंट है, आप लोग इसको देख के जाइएगा। इस वर्ड में जनरली बहुत ज़्यादा कंफ्यूजन होती है, तो आप लोग इसको ध्यान से देखिए। अब जो हमारा नेक्स्ट वर्ड है वो क्या है, टिरेनी, ठीक है। इसको टिरेनी पढ़ते हैं, इसको टायरेनी नहीं पढ़ते हैं या कुछ और नहीं पढ़ेंगे। इसका मतलब होता है अन्याय, अत्याचार, ठीक है। इसमें देखिए टी के बाद वाई और आर के बाद ए डबल एन, ठीक है, इस चीज़ को हम लोग ध्यान देंगे। अब देखिए हमारा जो नेक्स्ट वर्ड है वो क्या है, अंटिल। तो अंटिल जो है उसमें U N T I L होता है, ठीक है, उसकी ये स्पेलिंग सही हो जाएगी। अब देखिए हमारा जो नेक्स्ट वर्ड है वो है वैक्यूम। वैक्यूम में कहाँ पे गलती होती है, वैक्यूम में बच्चे लिख देते हैं V A C W M, ठीक है। यहाँ पे डबल सी नहीं होता है, यहाँ पे डबल यू होता है, ठीक है। ये तो 95 लोग गलत लिखते हैं, ठीक है। तो आप इसको ध्यान देंगे, वैक्यूम की स्पेलिंग ये सही होती है, ठीक है, V A C W M. अब देखिए हमारा जो नेक्स्ट वर्ड है वेदर, वेदर और वेदर, ठीक है, W H E A T H E R, ठीक है, उसमें, उसमें बच्चे और इसमें कंफ्यूज हो जाते हैं, ठीक है। तो वेदर की स्पेलिंग ये होगी। इस तरह हमने आज डिस्कस किए, अ, हमारे हंड्रेड इंपॉर्टेंट वर्ड्स, ठीक है, जो जनरली एग्जामिनर्स फेवरेट होते हैं और पूछे जाते हैं काफ़ी।